गाड़ी की सफाई। <laughs>
डैडी पिग पूरे परिवार को गांव में घुमाने ले जा रहे हैं।
चलो चले, सब लोग तैयार हैं?
तैयार है।
हाँ डैडी पिग, हम तैयार हैं। पर गाड़ी तैयार नहीं। देखो कितनी गंदी है।
ओह, इतनी गंदी नहीं है, अंदर से देखो ज्यादा गंदी है। <laughs>
शरारती गंदे डैडी,
<laughs> शरारती गंदे डैडी। <laughs>
जरा ये सब कचरा तो देखिए। अखबार,
वो मेरे हैं।
चॉकलेट,
वो मेरे हैं।
Mister dinosaur.
Dinosaur.
घूमने जाने से पहले हमें गाड़ी साफ करनी चाहिए।
ओह, सही कह रही हो मम्मी पिग।
मम्मी, क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं?
हाँ, अगर तुम्हें करनी हो तो।
हुर्रे!
डैडी पिग गाड़ी धोने के लिए साबुन वाला गुनगुना पानी लाए। डैडी पिग छत धो रहे हैं। मम्मी पिग बोनेट धो रही हैं। पेपा दरवाजे धो रही है। जॉर्ज को खिड़कियां धोनी है, पर वो बहुत छोटा है।
बेचारा जॉर्ज, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ।
ओहो, जॉर्ज ने अपना स्पंज मिट्टी के गड्ढे में गिरा दिया।
जॉर्ज, तुम गाड़ी को दोबारा गंदा कर रहे हो। मैं मिट्टी को धो देती हूँ।
पेप्पा, वो पानी गंदा है।
ओफो, पेपा ने गंदा पानी पूरी गाड़ी के ऊपर फेंक दिया।
ओह,
कोई बात नहीं, हम बगीचे के पाइप से उसे धो देते हैं।
हाँ हाँ, क्या मैं पाइप पकड़ सकती हूँ?
पेपा ने पाइप पकड़ी और डैडी पिग ने पानी शुरू कर दिया।
पानी कहाँ है?
पेपा रुको।
Sorry mummy. ओह,
daddy pig, please पानी बंद कर दीजिए।
ओह, <laughs> लो अभी किए देता हूँ।
ओहो, सब भीग गए।
<laughs> चलो अब कार तो धुल गई।
हम सब भी धुल गए। <laughs>
जाओ अपने आप को सुखा लो, मैं गाड़ी पॉलिश कर लेता हूँ।
बाद में मिलते हैं।
मिलते हैं बाद में।
डैडी पिग इतनी अच्छी तरह से गाड़ी पॉलिश कर रहे हैं कि उसमें उनका चेहरा दिख रहा है।
<laughs>
कितना मजेदार चेहरा है ना? ओह, और भी मजेदार चेहरे। ये तो पेपा और जॉर्ज हैं और मम्मी पिग भी।
<laughs> कितनी सुंदर चमकीली गाड़ी है ना?
हाँ, मैं इन सारी चीजों में बहुत ही एक्सपर्ट हूँ।
<laughs> चलो आज मैं चलाऊंगी।
<laughs> क्या सब तैयार हैं?
तैयार।
तो फिर चलते हैं।
उम्मीद करती हूँ कि तुम सब आज ये गाड़ी साफ रखोगे।
हाँ मम्मी पिग।
हाँ मम्मी पिग।
<laughs> मम्मी, अब आपने गाड़ी फिर से गंदी कर दी।
शरारती मम्मी।
<laughs> शरारती गंदी mummy. <laughs> Frogs and worms and butterflies.
Peppa और जॉर्ज गार्डन में ग्रैंडपा की मदद कर रहे हैं।
Wow!
कितनी सुंदर बटरफ्लाई है।
ग्रैंडपा, बटरफ्लाईज को फूल क्यों पसंद है?
उन्हें फूलों से अपना खाना मिलता है।
कैसे?
उनकी बहुत लंबी जीभ होती है।
मुझसे भी लंबी?
<laughs> ओ हाँ, बटरफ्लाई की जीभ तुम्हारी जीभ से भी लंबी होती है। इससे वो फूलों का रस पीती है।
<laughs> वाह!
पेपा, बटरफ्लाई को लगता है कि तुम एक फूल हो।
लेकिन मैं फूल नहीं हूँ, मैं Peppa Pig हूँ। <laughs> ये कितनी प्यारी है। मैं एक बटरफ्लाई बनना चाहती हूँ। <laughs>
पेपा बटरफ्लाई बनकर खेल रही है।
मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
जॉर्ज भी खेलना चाहता है।
जॉर्ज, मैं बटरफ्लाई हूँ। तुम कुछ और क्यों नहीं बन जाते? मुझे पता है, तुम रेंगने वाले वर्म बन सकते हो। <laughs> देखो देखो, मैं एक बटरफ्लाई हूँ।
ओह डियर, जॉर्ज वर्म नहीं बनना चाहता, वो बटरफ्लाई बनना चाहता है।
जॉर्ज, जब मैं छोटा पिगी था मुझे वर्म बनकर खेलना पसंद था। वर्म बनना बहुत आसान है, मैं तुम्हें दिखाता हूं कैसे। पहले तुम्हें जमीन पर लेटना होगा, फिर इस तरह रेंगना होगा। <laughs> मैं एक रेंगने वाला वर्म हूं।
जॉर्ज और ग्रैंडपा पिग को रेंगने वाले वर्म्स बनकर बहुत मजा आ रहा है।
मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ। देखो देखो, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
हाँ पेपा, तुम एक सुंदर बटरफ्लाई हो।
ग्रैंडपा जॉर्ज अब क्या कर रहे हैं?
हम रेंगने वाले वर्म्स हैं।
मैं भी रेंगने वाला वर्म बनना चाहती हूँ। मैं रेंगने वाली वर्म हूँ।
मैं एक रेंगने वाली वर्म हूँ।
<laughs> मैं हूँ रेंगने वाली वर्म, मैं हूँ रेंगने वाली वर्म। आप कैसे हैं? आप मुझे अच्छे लगते हैं। मैं हूँ रेंगने वाली वर्म।
वो बहुत अच्छा था। अब तुम कौन सा जानवर बनना चाहते हो?
मैं नहीं जानती। देखो ग्रैंडपा, यहाँ एक छोटा फ्रॉग है।
तुम फ्रॉग बनकर क्यों नहीं खेलते?
फ्रॉग इतने प्यारे नहीं होते जितने बटरफ्लाई, और वो ऐसे नहीं रेंगते जैसे वर्म।
लेकिन फ्रॉग से एक खेल खेलते हैं जो तुम्हें पसंद है।
क्या फ्रॉग गुड़ियों का घर खेलते हैं?
प्यारी पेपा, तुम्हारा मनपसंद खेल क्या है?
मिट्टी के गड्ढों में खेलना।
हाँ, फ्रॉग्स को पसंद है मिट्टी के गड्ढों में खेलना।
हाँ जॉर्ज, चलो फ्रॉग बन जाते हैं। मैं एक छोटी फ्रॉगी हूँ। <laughs> मैं एक छोटी फ्रॉगी हूँ। <laughs>
फ्रॉगीज को खेलने के लिए एक अच्छा बड़ा मिट्टी का गड्ढा मिल गया। पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है। सबको मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है।
बटरफ्लाईज और वर्म्स बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन मुझे फ्रॉग ज्यादा अच्छे लगते हैं। <laughs> स्नो।
आज पेपा और जॉर्ज बहुत खुश हैं। बाहर बर्फ गिर रही है।
मम्मी, क्या हम बाहर बर्फ में खेल सकते हैं?
हाँ, पर बाहर बहुत ठंड है, तो गर्म कपड़े पहनकर जाओ।
वाह!
अपनी कैप्स, स्कार्फ और ग्लव्स भी पहनकर जाना।
बाहर बहुत ठंड है। पेपा और जॉर्ज को कैप्स, स्कार्फ्स और ग्लव्स पहनने होंगे।
चलो जॉर्ज।
पेपा और जॉर्ज बर्फ में पैरों के निशान बना रहे हैं। पेपा और जॉर्ज को बर्फ में पैरों के निशान बनाना बहुत पसंद है। ओह, ये क्या?
इसमें हंसने वाली क्या बात है? जॉर्ज, चलो बर्फ के गोले बनाते हैं।
पेपा ने एक स्नोबॉल बनाया है। पेपा और जॉर्ज को बहुत मजा आ रहा है।
वापस आ जाओ जॉर्ज के बच्चे।
ओह, लगता है कि खेल थोड़ा ज्यादा रफ हो गया।
Sorry George. George, चलो स्नोमैन बनाते हैं।
पेपा और जॉर्ज एक स्नोमैन बना रहे हैं। पहले उन्होंने उसका शरीर बनाया,
जॉर्ज, ये स्नोमैन का शरीर है।
अब वो स्नोमैन का सिर बनाएंगे।
अब इसे चाहिए हाथ, आंख और एक मुंह।
जॉर्ज को स्नोमैन के हाथों के लिए लकड़ियां मिली हैं। पेपा को स्नोमैन की आंखों के लिए और मुंह के लिए पत्थर मिले हैं।
ये इसका चेहरा है। अब स्नोमैन को नाक की जरूरत है।
स्नोमैन की नाक बनाने के लिए पेपा गाजर लेकर आई। स्नोमैन बहुत खुश लग रहा है, पर शायद उसे थोड़ी ठंड लग रही है।
स्नोमैन को ठंड लग रही है, उसे कपड़े चाहिए।
स्नोमैन को गर्मी दिलाने के लिए जॉर्ज को कुछ कपड़े मिले हैं। स्नोमैन ने पहनी अपनी कैप, स्कार्फ और ग्लव्स।
मम्मी, डैडी, आइए और देखिए।
मम्मी ने पहनी है अपनी टोपी, स्कार्फ और ग्लव्स।
मैंने आज से पहले इससे अच्छा स्नोमैन कभी नहीं देखा।
डैडी पिग को ठंड लग रही है। उन्होंने अपनी कैप, स्कार्फ और ग्लव्स नहीं पहने।
डैडी, आपने अपनी कैप, स्कार्फ और ग्लव्स क्यों नहीं पहने?
मुझे पता नहीं वो कहाँ है, कहीं मिल ही नहीं रहे।
शायद मुझे पता है कि डैडी की कैप, स्कार्फ और ग्लव्स कहाँ हैं।
डैडी की कैप, स्कार्फ और ग्लव्स स्नोमैन ने पहने हैं।
ओह।
<laughs> हवा महल। <laughs>
पेपा और उसका परिवार बाहर घूमने जा रहे हैं।
Peppa, George, आज हम हवा महल देखने जा रहे हैं।
हवा महल क्या है डैडी?
ये एक महल है ऊंची पहाड़ी पर।
जॉर्ज को महल अच्छे लगते हैं।
हवा महल एक बहुत ही बोरिंग जगह लगती है।
नहीं पेपा, तुम्हें पसंद आएगा। हवा महल के ऊपर से सब सुंदर दिखता है और तुम्हें दादा और दादी पिग का घर भी दिख सकता है।
वाह, चलो चले।
मैं मैप पढ़ूंगा और मम्मी पिग गाड़ी चलाएंगी।
सोच लीजिए डैडी पिग, मैप पढ़ने पर आप खो जाते हो और चिड़चिड़े हो जाते हो।
हम गुम नहीं होंगे और मैं चिड़चिड़ा भी नहीं होऊंगा।
<laughs>
हवा महल, हम आ रहे हैं।
क्या हम वहाँ पहुँच रहे हैं?
अभी नहीं।
ओह
क्यों ना हम कोई गेम खेलें?
जी डैडी, हम पहचानो क्या खेलते हैं।
ठीक है, पहले मैं पूछूंगा।
डैडी पिग किसी चीज के बारे में क्लू देंगे और दूसरों को यह पहचानना है कि वो क्या है।
मैं अपनी छोटी छोटी आंखों से कुछ लाल देख रहा हूँ, बताओ।
लाल। मेरी ड्रेस ये लाल है।
नहीं, तुम्हारी ड्रेस जैसा लाल नहीं।
गाड़ी।
सही जवाब, अपनी लाल गाड़ी।
<laughs> मेरी बारी। मैं अपनी छोटी आंख से कुछ नीला देख रही हूँ।
जॉर्ज की नीली शर्ट।
नहीं।
नीले रंग का गाड़ी में कुछ है?
नहीं, हार गए?
हार गए।
आकाश, नीला आकाश, मैं जीत गई।
डैडी पिग, क्या आपको पता है हम कहाँ हैं?
मुझे बिल्कुल पता है हम कहाँ पर हैं। अब ये रास्ता मैप के रास्ते जैसा तो नहीं लग रहा है।
ओह डैडी पिग, हम खो गए हैं।
हम नहीं खोए हैं।
तो हम यहाँ से हवा महल तक कैसे पहुँचेंगे?
जरा एक मिनट रुको।
सुनिए, हम दादा और दादी को फोन करते हैं।
दादा और दादी पिग को फोन करने की कोई जरूरत नहीं, मैं ले जाऊंगा हवा महल, चाहे पूरा दिन लग जाए।
पर हमारे पास पूरा दिन नहीं है।
हेलो, दादा पिग बोल रहा हूँ।
दादा पिग, हम हवा महल तक पहुँचने के रास्ते में खो गए हैं।
ओहो, क्या डैडी पिग नक्शा पढ़ रहा है?
<laughs> हाँ, डैडी पिग मैप पढ़ रहे हैं और अभी थोड़े चिड़चिड़े हो गए हैं।
मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ हूँ।
ये सबसे अच्छा रास्ता है। जब तक तुम्हें अपने सामने ऊपर की तरफ हवा महल दिखता नहीं, मेन रोड पर चलते जाओ।
Thank you दादा पिग। हमें मेन रोड पकड़कर हवा महल तक पहुंचना है।
जैसा मुझे लगा था।
<laughs> देखो, क्या वो हवा महल है?
हाँ, वही है हवा महल।
चलो गाड़ी।
चलो गाड़ी, तुम चढ़ सकती हो। हुर्रे!
पेपा और उसका परिवार हवा महल पहुंच गए।
वाह, ये कितना ऊंचा है।
चलो अंदर चले, ऊपर से नीचे का नजारा बहुत सुंदर दिखेगा।
वाह!
जरा नजारा तो देखो।
मम्मी, क्या वो दादी दादा का घर है?
हाँ, वही है।
कितना दूर है।
चलो अब दूरबीन से देखते हैं।
क्या मैं पहले देख सकती हूँ प्लीज?
ठीक है, लेकिन उसके बाद जॉर्ज को देखने देना।
वाह!
दूरबीन से सब कुछ ज्यादा बड़ा दिखता है।
मुझे दादी और दादा दिख रहे हैं। देखो जॉर्ज। दादी एक, दादा एक।
जॉर्ज दादी और दादा पिग की तरफ हाथ हिला रहा है।
बुद्धू जॉर्ज, दादी और दादा इतनी दूर से तुम्हें हाथ हिलाते नहीं देख सकते।
तो ठीक है, हम उन्हें फोन करते हैं।
हेलो
दादा पिग, हम आपको हवा महल से देख सकते हैं। हमारी तरफ हाथ हिलाइए।
दादी और दादा हमें हाय बोल रहे हैं। <laughs> हवा महल बहुत अच्छा है। <laughs> गार्डनिंग।
पेपा और जॉर्ज ग्रैनी पिग और ग्रैंडपा पिग के घर खेल रहे हैं।
ग्रैंडपा पकड़ो।
हो, पकड़ो। ओ, ये क्या है?
डायनासोर।
एक डायनासोर।
ग्रैंडपा आप क्या कर रहे हैं?
मैं ये बीज बो रहा हूँ।
बीज? बीज क्या करते हैं?
बीज बड़े होकर पौधे बनते हैं। मैं बस एक छोटा छेद बनाऊंगा और उसमें बीज डाल दूंगा। फिर मैं इसे मिट्टी से ढक दूंगा और पानी डालूंगा। मेरे बाग की हर चीज इन छोटे बीजों से ही उगी है।
ये बड़ा सेब का पेड़ भी?
ओ हाँ, ये छोटा बीज बड़ा होकर एक छोटा सेब का पेड़ बन जाएगा, इस तरह।
ओह।
और ये छोटा सेब का पेड़ बन जाएगा एक बड़ा सेब का पेड़, इस तरह। ओह,
<laughs>
और इस सेब में बहुत सारे बीज हैं।
और सेब के पेड़ उगाने के लिए?
बिल्कुल ठीक।
ग्रैंडपा, ग्रैंडपा, मुझे भी एक बीज लगाना है।
क्या तुम एक स्ट्रॉबेरी का बीज लगाओगी?
हाँ बिल्कुल।
ये बीज बढ़कर एक प्यारा स्ट्रॉबेरी का पौधा बन जाएगा। पहले एक छोटा छेद बनाओ।
फिर मैं ये बीज डालूंगी और मिट्टी से ढक दूंगी।
क्या मैं इसमें पानी डालूं?
नहीं नहीं, मैं पानी डालूंगी।
ठीक है, अब हमें इसके बढ़ने का इंतजार करना है।
पेपा और जॉर्ज बीज के बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं।
इसमें तो कुछ भी नहीं हो रहा है।
तुम्हें धीरज रखना होगा पेपा, इसको बढ़ने में बहुत समय लगेगा।
पेपा, जॉर्ज, घर जाने का समय हो गया।
लेकिन हम इस पौधे के बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं। मुझे चाय के साथ स्ट्रॉबेरीज चाहिए।
चिंता मत करो पेपा, अगली बार जब तुम आओगी तो ये बीज एक पौधा बन चुका होगा।
और फिर हमें स्ट्रॉबेरीज मिलेंगी।
हाँ।
आओ चले Peppa।
Bye bye grandpa, bye bye strawberry. <laughs>
Grandpa pig Peppa के स्ट्रॉबेरी के पौधे की देखभाल करते हैं। कुछ दिनों बाद ग्रैंडपा पिग एक छोटे से पौधे को बड़ा हुआ देखते हैं। धीरे धीरे पौधा बड़ा और बड़ा होता गया। फिर एक दिन ग्रैंडपा पिग को बहुत खास कुछ दिखा।
स्ट्रॉबेरीज!
ग्रैंडपा हम आ गए।
पेपा और जॉर्ज फिर से खेलने आए हैं।
ग्रैंडपा, ग्रैंडपा, क्या मेरा पौधा बढ़ गया?
हाँ, देखो।
ओह, स्ट्रॉबेरीज!
शुक्रिया ग्रैंडपा। ग्रैंडपा, क्या हम कुछ और उगा सकते हैं?
हाँ, अब जॉर्ज की बारी है लगाने की।
हाँ जॉर्ज, तुम लगाओ गाजर। ग्रैंडपा, मेरे ख्याल से जॉर्ज गाजर लगाना चाहता है।
जॉर्ज, क्या तुम गाजर उगाना चाहते हो?
ना।
तुम क्या उगाना चाहते हो?
जॉर्ज ने कुछ सोच लिया है जो वो उगाना चाहता है।
डायनासोर।
जॉर्ज उगाना चाहता है एक डायनासोर पेड़।
<laughs> तुम भी जॉर्ज, डायनासोर पेड़ पर नहीं उगते हैं। डायनासोर। मम्मी पिग का बर्थडे।
आज मम्मी पिग का बर्थडे है। डैडी पिग ने मम्मी पिग के लिए ब्रेकफास्ट बनाया है।
Happy birthday mummy pig.
Peppa और जॉर्ज ने मम्मी पिग के लिए बर्थडे कार्ड बनाया है।
Happy birthday mummy.
ओह, ये कितना प्यारा बर्थडे सरप्राइज है।
और भी बहुत सारे सरप्राइजेस मिलेंगे। अपने बर्थडे के ब्रेकफास्ट का मजा ले लो, आराम से खाओ। <laughs>
यम्मी।
जल्दी करो, हमें बाकी सारी तैयारी करनी है।
डैडी पिग ने मम्मी पिग के लिए बर्थडे केक बनाया है।
अब हमें सिर्फ कैंडल्स लगाने हैं। 1, 2।
मैं आ रही हूँ।
मम्मी पिग ने अपना बर्थडे ब्रेकफास्ट खत्म कर लिया।
मम्मी आ रही है।
ओह नहीं, हम अभी तैयार नहीं हैं। कौन है?
मैं हूँ मम्मी, क्या मैं अंदर आऊँ?
नहीं नहीं।
यहाँ पर कुछ सीक्रेट चल रहा है क्या?
नहीं, कुछ भी तो नहीं, लेकिन तुम अंदर नहीं आ सकती।
अच्छा। <laughs>
मम्मी पिग, तुम आराम से हॉल में जाकर बैठ क्यों नहीं जाती?
हाँ, ये अच्छा है।
वैसे भी तुम्हारा बर्थडे है।
ठीक है पेपा, मुझे पता है सोफा कहाँ रखा है।
<laughs> ये लो एक अच्छा सा magazine.
Thank you Peppa.
और प्यारा सा म्यूजिक सुनो।
Thank you Peppa.
<laughs>
<laughs> हमें उतनी कैंडल्स चाहिए जितनी मम्मी की उम्र है।
1, 2, 3।
ओह नहीं, हमारे पास उतनी कैंडल्स नहीं है।
डैडी, मम्मी कितने साल की है?
मैं तुम्हारे कान में बताता हूँ।
वाह, बहुत बड़ी है।
मुझे लगता है 3 कैंडल्स काफी हो जाएंगी।
मम्मी पिग का बर्थडे केक तैयार है।
हुर्रे! <laughs>
हमें और कुछ नहीं, बस अब हॉल की सजावट करनी है।
ओह,
Hello mummy.
ओह, आ गए तुम लोग। मैं थोड़ी बोर हो रही थी।
मम्मी, क्या आप गार्डन में एक वॉक लेना चाहेंगी?
<laughs> क्या मेरे पास और कोई रास्ता है?
नहीं। <laughs> बाय बाय मम्मी, अच्छा सा वॉक लेना। हम आपको जल्दी बुला लेंगे, ठीक है?
मैं तो भूल ही गई थी कि बर्थडे पर कितना काम करना पड़ता है।
डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज हॉल को सजा रहे हैं।
<laughs> मजा आ रहा है।
दादा और दादी पिग मम्मी पिग का बर्थडे मनाने आए हैं। Happy birthday mummy pig.
क्या तुम अंदर नहीं आ रही?
ओह, मैं अभी अंदर नहीं आ सकती। डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज मेरे बर्थडे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे हैं।
ओह, अच्छी बात है, बाद में मिलते हैं।
बाय।
<laughs> मम्मी, क्या अब आप अंदर आना चाहोगी?
हाँ, बिल्कुल आऊंगी।
आंखें बंद करो। अपनी आंखें बंद ही रखो मम्मी। <laughs>
1, 2, 3, अपनी आंखें खोलो।
Happy birthday mummy pig.
कितना प्यारा सरप्राइज है ये।
चलो अब कैंडल्स बुझाओ और विश मांगो।
<laughs> मम्मी मम्मी अपना गिफ्ट खोलो। गेस करो इसमें क्या है?
मुझे नहीं पता।
तो खोलो और देखो।
ये तो बहुत ही खूबसूरत ड्रेस है।
वाह,
आप खूबसूरत हो मम्मी।
अब इसे पहनकर किसी अच्छी जगह पर जाना चाहिए।
ये क्या है?
2 टिकट्स आज रात के फिल्म के। चलो चलें।
Thank you.
Mummy pig को फिल्म देखना पसंद है। मैं और दादी पिग बच्चों को घर पर संभाल लेंगे।
हुर्रे!
कितना अच्छा बर्थडे है। लगता है मैं दुनिया की सबसे लकी मम्मी हूँ।
और खूबसूरत भी।
लंच।
पेपा और जॉर्ज दादी और दादा पिग के घर लंच पर आए हैं।
<laughs> दादी पिग, दादी एग। <laughs>
हेलो मेरे प्यारे बच्चों, खाने के लिए बगीचे से कुछ सब्जियां लाना चाहोगे?
जी दादी।
दादा पिग। दादा
हेलो Peppa, George. ये है दादा पिग का सब्जियों का बगीचा। ये सारी सब्जियां उन्होंने खुद उगाई हैं। ये क्या है?
डायनासोर।
एक डायनासोर। <laughs> चलो बच्चों, खाने के लिए कुछ सब्जियां चुनते हैं। पेपा, तुम्हें टमाटर पसंद है?
जी दादा पिग।
जॉर्ज, क्या तुम्हें टमाटर पसंद है?
ना। जॉर्ज को टमाटर पसंद नहीं है।
ओहो, तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद हैं?
जी दादा पिग। ना। जॉर्ज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं।
ओफो, मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जॉर्ज को पसंद हो। क्या तुम्हें खीरा पसंद है?
यक।
जॉर्ज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं। तो जॉर्ज, तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है?
Chocolate cake. <laughs> बुद्धू जॉर्ज, चॉकलेट केक कोई सब्जी थोड़ी है।
सब्जियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जॉर्ज को वो पसंद आएंगी।
वाह, बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा। पहले इन्हें अच्छे से धोना होगा।
पेपा और जॉर्ज दादी पिग की सब्जियां धोने में मदद कर रहे हैं।
बस अब धोना बहुत हुआ।
दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया।
दादा पिग, सबको लंच पे बुलाइए।
लंच! दादी पिग ने खाने में पिज्जा बनाया है।
और ये रहा सलाद, दादा के टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ।
खाना शुरू करो। जॉर्ज ने अपना पिज्जा खाया, पर जॉर्ज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं।
ओह जॉर्ज, क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं?
नहीं।
जॉर्ज, इस ताज़े टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो।
जॉर्ज, ये खीरा है। दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है।
सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खा लो, बहुत ही स्वादिष्ट है।
ओहो, रो नहीं जॉर्ज। देखो मैं क्या बनाता हूँ। अब ये बन गया है डायनासोर।
डायनासोर।
जॉर्ज को डायनासोर बहुत पसंद है। जॉर्ज टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है।
शाबाश जॉर्ज।
थोड़ा और लोगे जॉर्ज?
भर गया।
जॉर्ज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते? जॉर्ज का पेट भर गया है।
जॉर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते?
जॉर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता।
ओह, तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्कुल नहीं खाना चाहते?
Chocolate cake.
वाह वाह, लगता है जॉर्ज को दोबारा भूख लग गई।
कैंपिंग।
पेपा और उसका परिवार कैंपिंग के लिए जा रहे हैं।
मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है। हम पहुंच गए।
हुर्रे!
पेपा, जॉर्ज, ये टेंट मैं छोटा था तब से मेरे पास है।
डैडी, आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे?
चिंता मत करो पेपा, मैं कैंपिंग में एक्सपर्ट हूँ। मम्मी पिग, लकड़ियों पर टेंट लगाओ प्लीज। देखा तुमने, कितना आसान है। ओह,
क्या ये खूंटे किसी काम के हैं?
बिल्कुल, मैं पेग्स के बारे में तो भूल ही गया।
पेग्स के सहारे टेंट खड़ा हो गया।
हो गया।
ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है।
जब मैं छोटा था तो ये बहुत बड़ा था, लेकिन अब ये छोटा क्यों लग रहा है?
क्योंकि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डैडी पिग।
और आपका पेट सबसे बड़ा हो गया है। <laughs>
हो, पेट से याद आया, चलो खाना बनाते हैं।
हाँ, हाँ।
आग जलाने के लिए हमें लकड़ियां जमा करनी होगी।
यिप्पी!
पेपा और जॉर्ज कैंप फायर के लिए लकड़ियां ढूंढने में डैडी पिग की मदद कर रहे हैं।
जॉर्ज, मैं लकड़ियां उठाऊंगी और तुम इन्हें पकड़ लेना। <laughs> लकड़ियां इकट्ठा करने में मजा आ रहा है।
बहुत अच्छे, इतनी काफी है। बहुत अच्छा कैंप फायर है। अब जलाते हैं।
ये रही माचिस।
हो, हमें माचिस की जरूरत नहीं है।
डैडी, माचिस के बगैर कैसे जलाओगे?
मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ। दो लकड़ियों को एक दूसरे पर घिसकर।
डैडी पिग कैंप फायर जलाने के लिए दो लकड़ियां एक दूसरे पर घिस रहे हैं।
आग कहाँ है डैडी?
थोड़ा सब्र करो।
वाह!
देखा कितना आसान है।
अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं।
प्रकृति की आवाजें सुनाई दे रही हैं।
ये कैसी आवाज है?
ये कीड़ों की चींची आवाज है।
ये किसकी आवाज थी?
वो उल्लू है, देखो वहां पर।
वाह! और ये कैसी आवाज है?
ओह, मुझे समझ नहीं आ रहा।
ये डैडी के पेट की आवाज है। <laughs>
मेरे पेट की आवाज प्रकृति की सबसे अच्छी आवाज है। इसका मतलब खाने का वक्त हो गया।
मुझे टमाटर सूप बहुत पसंद है।
मुझे भी।
<laughs> और अब सुनो डैडी पिग की एक और आवाज।
क्या?
चलो बच्चों, टेंट के अंदर अब सोते हैं।
हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे? ये तो बहुत छोटा सा है।
सब ठीक है, जाओ तो अंदर। चलो मम्मी पिग, थोड़ी जगह दो मुझे।
डैडी, आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं।
कोई बात नहीं, वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है।
Good night daddy pig.
Good night daddy. Good night.
सबको good night.
Mummy pig, Peppa और जॉर्ज टेंट में सो रहे हैं और डैडी पिग बाहर सो रहे हैं तारों के नीचे।
मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है, खुली हवा में तारों के नीचे सोना। शायद यह आइडिया कुछ खास नहीं था।
सुबह हो गई है।
डैडी, टेंट में बहुत अच्छा लगा और बहुत मजा आया। ओह, डैडी कहाँ है?
डैडी पिग चले गए।
बेचारे डैडी पिग, बारिश की वजह से उन्हें ठंड लग रही होगी। अब कहाँ है वो? ये कैसी आवाज है?
ये तो खर्राटों की आवाज लग रही है। <laughs> डैडी पिग, डैडी आप ठीक हैं?
क्या हुआ? हाँ बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे क्या होगा। कैंपिंग में तो मैं एक्सपर्ट हूँ। मैं गाड़ी में आकर सो गया।
<laughs> बुद्धू डैडी पिग।
मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है।
Treasure hunt.
दादा और दादी पिग पेपा और जॉर्ज के लिए ट्रेजर हंट बना रहे हैं। दादी पिग ट्रेजर का मैप बना रही हैं। दादा पिग बगीचे में ट्रेजर को छुपाने के लिए जगह खोद रहे हैं।
दादा पिग, आपका काम हो गया? पेपा और जॉर्ज आते ही होंगे।
परेशान होने की जरूरत नहीं दादी पिग। पेपा और उसका परिवार आ गया है।
जल्दी करो दादा पिग, वो आ गए।
ओह, बस हो ही गया।
दादा पिग ने बिल्कुल वक्त पर काम खत्म कर दिया।
दादी पिग, हम आ गए। चाची जी।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों।
दादा पिग। दादा जी।
ओह, कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों?
Peppa, George, तुम्हारे लिए ट्रेजर हंट बनाया है।
बगीचे में ही कहीं छुपा हुआ है खजाना।
वाह, खजाना! कहाँ है वो?
ओह, वो तो तुम्हें ढूंढना होगा।
ये रहा खजाने तक जाने का नक्शा।
और जॉर्ज मेरा पायरेट हैट पहन सकता है। ओह हेलो कैप्टन जॉर्ज।
<laughs> ये मैप थोड़ा मुश्किल है। डैडी, आप मदद कीजिए।
क्यों नहीं पेपा, मुझे मैप पढ़ना आता है। ये थोड़ा मुश्किल है।
ओह डैडी पिग, आपने नक्शा उल्टा पकड़ा है। <laughs>
अच्छा, मुझे भी ऐसे लगा था।
ये आसान है। लाल क्रॉस दिखाता है खजाना कहाँ है।
लेकिन गार्डन में वो दो सेब के पेड़ कहाँ हैं?
मुझे नहीं पता।
तुम्हें मदद चाहिए?
हाँ प्लीज।
पहला क्लू बोतल में है, लेकिन बोतल कहाँ है?
मुझे दिख गई। <laughs>
पेपा ने पहला क्लू ढूंढ लिया है। बोतल में मैसेज है।
देखिए, ये रही बॉटल।
शाबाश पेपा, देखते हैं मैसेज में क्या लिखा है। ओह, ये तो एक पायरेट का मैसेज है।
मम्मी, क्या आप मैसेज पढ़ सकती हैं?
इस समुद्री डाकू की राइटिंग बहुत ही खराब है।
नहीं नहीं, पायरेट की लिखावट बहुत अच्छी है।
नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं पढ़ पा रही हूँ।
पायरेट ने लिखा है, निशानों का पीछा करो।
निशान का पीछा करो।
जॉर्ज को दूसरा क्लू मिला है, कुछ एरोस के निशान जो लकड़ियों से बने हैं।
देखो, वो उस तरफ जा रहे हैं।
पेपा और जॉर्ज एरोस का पीछा कर रहे हैं।
<laughs> देखो जॉर्ज, एक चाबी।
पेपा को अगला क्लू मिला है, एक चाबी।
बहुत अच्छे पेपा, अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ढूंढना है जो इससे खुलेगा।
लेकिन यहाँ और कोई क्लू नहीं है।
तुम्हें नक्शे को ठीक से देखना चाहिए। देखो पेपा, नक्शे में दो सेब के पेड़ भी हैं।
यहाँ एक सेब का पेड़ है और ये रहा दूसरा सेब का पेड़। इसका मतलब खजाना यहाँ है।
तो चलो देखते हैं।
ओ नहीं, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। जरा रुको, यहाँ पर कुछ है।
वाह, खजाना!
शाबाश, बहुत अच्छे।
<laughs> मेरे पास इसकी चाबी है।
वाह, यकीन नहीं होता, सोने के सिक्के, ये तो बहुत कीमती होंगे।
हाँ, उससे भी ज्यादा। ये सोने के सिक्के नहीं हैं, ये तो चॉकलेट के सिक्के हैं।
और यहाँ सबके लिए चॉकलेट के सिक्के हैं।
पेपा और जॉर्ज को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं। सभी को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं।
दादी, दादा, ये सबसे अच्छे खजाने की खोज थी। <laughs> प्लेग्राउंड।
पेपा और जॉर्ज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में हैं। कैंडी कैट और पेड्रो पोनी क्लाइंबिंग फ्रेम पर हैं।
नहीं।
रेबेका रैबिट, सूजी शीप और डैनी डॉग स्लाइड पर खेल रहे हैं। पेपा झूले पर झूल रही है।
मम्मी, मम्मी, झूला झुलाओ ना।
तुम तैयार हो?
हाँ, मुझे बहुत ऊंचा जाना है। और ऊपर मम्मी।
जॉर्ज को भी झूले पर झूलना है।
अब तुम्हारी बारी जॉर्ज।
कसकर पकड़ो।
मैं जॉर्ज को झुलाऊंगी।
जॉर्ज को धीरे से झुलाना पेपा।
जी मम्मी। कस के पकड़ना जॉर्ज।
ओहो, पेपा ने जॉर्ज को बहुत जोर से झूला झुलाया। जॉर्ज को यह बिल्कुल पसंद नहीं।
पेपा, तुम्हें पता है जॉर्ज को ऊंचाई से डर लगता है।
सॉरी जॉर्ज। चलो वहाँ खेलते हैं। Hello Suzy, hello Danny.
Hello Peppa.
तुम सब गलत कर रहे हो। झूलने का सही तरीका ये है। पीछे रहो। 1, 2, चलो। <laughs> मेरी तरफ देखो, मैं पंछी की तरह उड़ रही हूँ। <laughs> ओह, मैं फंस गई हूँ।
पेपा टायर में फंस गई है।
ये हंसने वाली बात नहीं है।
हमें थोड़ी हंसी तो आ रही है। <laughs> तुम्हें बाहर निकालना होगा।
पेपा के दोस्त उसे बाहर निकालने में मदद कर रहे हैं।
ओह, thank you दोस्तों।
जॉर्ज, क्या तुम्हें क्लाइंबिंग फ्रेम पर खेलना है?
क्लाइंबिंग फ्रेम बहुत ऊंची है। जॉर्ज को ऊंचाई से डर लगता है।
सॉरी जॉर्ज। अच्छा चलो स्लाइड पर खेलते हैं।
स्लाइड, यिप्पी!
पेपा को स्लाइड करना बहुत पसंद है। सबको स्लाइड करना पसंद है।
मम्मी, डैडी, मुझे देखिए। 1, 2, चलो! ये!
जॉर्ज को भी स्लाइड पर खेलना है।
तुम डरोगे तो नहीं ना जॉर्ज? ये थोड़ा ऊंचा है। ठीक है, मैं तुम्हें ऊपर चढ़ा देता हूँ।
ओफो, ये भी जॉर्ज के लिए बहुत ऊंचा है।
डरो मत जॉर्ज, मैं साथ में स्लाइड करता हूँ।
डैडी, आप इस स्लाइड के लिए बहुत बड़े हैं।
कुछ भी मत कहो पेप्पा, मैं इतना भी बड़ा नहीं हूँ। चलो पीछे हटो। 1, 2, 3।
डैडी पिग फंस गए।
इसमें हंसने की क्या बात है?
डैडी, आपको देखकर बहुत हंसी आ रही है।
हाँ, शायद थोड़ी हंसी आ सकती है। <laughs>
हमें आपको नीचे ढकेलना होगा। डैडी का पेट उछलने वाले गुब्बारे जैसा है।
जॉर्ज को डैडी के पेट पर उछलकर अच्छा लग रहा है। जॉर्ज को अब ऊंचाई से बिल्कुल डर नहीं लगता।
डैडी फोटो लगा रहे हैं।
मम्मी पिग और डैडी पिग के पास पेपा और जॉर्ज का एक नया फोटो है।
हमें इस प्यारे से फोटो को दीवार पर लगाना चाहिए।
मुझ पर छोड़ दो, मैं इस घर में सब में माहिर हूँ।
आपको यकीन है आप ये कर सकते हैं?
बिल्कुल, मैं दीवार पर सिर्फ एक किला मार के ये फोटो उस पर टांग दूंगा।
बहुत अच्छे। मैं जा रही हूँ दादी और दादा पिग से मिलने। मैं आपको बाद में मिलती हूँ। और प्लीज कचरा करके मत रखना।
कचरा?
Bye bye.
Good bye.
Bye bye. क्या हम फोटो लगाने में आपकी मदद करें डैडी?
पहले तुम देखो, तभी तो ठीक से सीख पाओगे। पहले नापने के लिए टेप लेते हैं और एक पेंसिल। यहां पर मैं एक किला मारूंगा।
दीवार मत तोड़ देना डैडी।
हो। अब मुझे जरूरत है एक हथौड़े की और एक किले की। पीछे हट जाओ बच्चों और देखो मैं कैसे काम करता हूं।
डैडी पिग अब दीवार में कील मारने वाले हैं।
दीवार मत तोड़ देना डैडी।
हो, कुछ भी बोलती हो पेप्पा, कितना आसान है। ओह, ऐसा नहीं होना चाहिए था।
डैडी पिग की वजह से दीवार में बड़ी दरार आ गई।
ओह डैडी, आपने दीवार तोड़ दी।
एक छोटी दरार ही तो है, ये फोटो उन्हें छिपा देगी। देखा, हो गया।
मुझे अब भी दिख रही है डैडी।
मुझे भी। एक काम करते हैं, इसे निकालते हैं और ये दरारें भर देते हैं।
कचरा मत करना डैडी।
हो, कुछ भी बोलती हो पेप्पा। तो आ जाओ बाहर जल्दी।
ओह डैडी, अब आपने सचमुच दीवार तोड़ दी। आपको लगता है मम्मी को पता चलेगा?
हाँ, शायद पता चल ही जाएगा।
<laughs> जल्दी करो जॉर्ज।
वो क्या कर रहे हैं?
डैडी, हम आपको देख सकते हैं।
डैडी पिग को मम्मी पिग के घर लौटने से पहले दीवार को ठीक करना होगा।
एक ईंट दे दो।
डैडी पिग ने पहले ईंटों से दीवार को ठीक कर दिया।
देखा, हो गया।
फिर डैडी पिग ने ईंटों पर प्लास्टर लगाया।
हो, देखा कितना आसान है।
फिर डैडी पिग ने दीवार को पेंट किया।
हो गई ना पहले जैसी।
दीवार पहले जैसी हो गई, पर घर में गंदगी फैल गई।
अरे नहीं, मम्मी आने से पहले सारी सफाई कर देते हैं।
पहले डैडी पिग ने पेपा और जॉर्ज को नहलाया, फिर पेपा ने फर्श को साफ किया और डैडी ने सामान जगह पर रख दिया।
मम्मी,
मम्मी पिग वापस आ गई।
मम्मी, मम्मी आ गई।
सुनो, अब ऐसे दिखाओ जैसे कुछ हुआ ही नहीं।
हेलो।
हेलो।
वैसे आप क्या कर रहे थे?
ओ, कुछ भी तो नहीं।
हाँ, मैं देख रही हूँ कि आपने कुछ भी नहीं किया। आप तो दीवार पर फोटो लगाने वाले थे।
सारी हड़बड़ी में डैडी पिग फोटो लगाना भूल ही गए।
ओह,
देखिए, मैं कोई एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, पर ये काम तो बहुत आसान है। हो गया।
बड़ी ही आसानी से लगा दिया।
पर जब आपने किया तो बहुत मुश्किल लग रहा था डैडी, है ना?
पेप्पा, कहा था ना किसी को बताना नहीं।
शॉपिंग।
पेपा और जॉर्ज शॉपिंग के लिए जा रहे हैं। पेपा और जॉर्ज को शॉपिंग पसंद है। जॉर्ज को ट्रॉली में बैठना बहुत पसंद है और पेपा को भी।
डैडी, क्या मैं भी इस ट्रॉली में बैठ सकती हूँ?
तुम इस ट्रॉली के लिए बहुत ही बड़ी हो,
ओह,
पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो।
अरे वाह,
देखो, हमारी लिस्ट में 4 चीजें हैं।
टमाटर, नूडल्स, प्याज और फल।
मैं सब ढूंढ लूंगी। <laughs> इस तरफ। <laughs>
पेपा और जॉर्ज को शॉपिंग बहुत पसंद है।
पेपा, पहले हमें टमाटर लेने हैं।
मुझे दिख गए, मुझे दिख गए। ये देखो टमाटर मम्मी।
शाबाश पेपा।
1, 2, 3, 4।
अब उन्हें ट्रॉली में डालो।
मुझे टमाटर मिल गए।
शाबाश पेपा, टमाटर। लिस्ट की एक चीज मिल गई है। अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है?
नूडल्स। नूडल्स।
सही कहा जॉर्ज, लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं।
नूडल्स।
नूडल्स पेपा और जॉर्ज का पसंदीदा खाना है।
अब ये नूडल्स कहां पर मिलेंगे?
मुझे दिख गए, इस तरफ नूडल्स। देखो मम्मी, ये रहे नूडल्स।
शाबाश पेपा, अब चलो जल्दी से इन्हें ट्रॉली में डाल दो।
ठीक है मम्मी। नूडल्स। जॉर्ज, इसे कहते हैं नूडल्स।
<laughs> अब लिस्ट में आगे क्या है पेप्पा?
चिप्स।
चिप्स तो लिस्ट में नहीं है।
हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं पेप्पा।
जरा याद करो।
मुझे नहीं याद आ रहा डैडी।
क्या तुम्हें याद है जॉर्ज?
डायनासोर।
डायनासोर?
जॉर्ज, यहाँ पर डायनासोर नहीं मिलता बुद्धू। <laughs>
नहीं जॉर्ज, लिस्ट पर अगली चीज है प्याज।
प्याज अभी याद आया। मम्मी ये रहे। <laughs>
शाबाश।
1, 2, 3, 4। <laughs> प्याज।
शाबाश, अपने लिस्ट की लगभग सारी चीजें मिल गई।
लिस्ट की बस एक ही चीज बची है।
<laughs>
पौधा क्या ये लिस्ट में है?
नहीं नहीं जॉर्ज, लिस्ट पर आखिरी चीज फल है।
ओह।
कोई बात नहीं जॉर्ज, तुम फल चुन सकते हो।
<laughs>
फल कहाँ हैं?
वहां पर। <laughs>
वहां सेब हैं, केले हैं, संतरे हैं और एक बहुत बड़ा तरबूज भी।
कौन से फल लें जॉर्ज? सेब,
संतरे,
केले, तरबूज। <laughs>
इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं।
टमाटर, नूडल्स, प्याज, तरबूज, chocolate cake.
Chocolate Cake?
chocolate cake.
Chocolate cake क्या ये लिस्ट में है?
पेपा, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा?
नहीं मम्मी।
जॉर्ज, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा?
नहीं।
मैंने भी तो नहीं रखा।
फिर किसने रखा?
मुझे लगा पुडिंग के लिए अच्छा होगा।
Daddy pig.
<laughs> शरारती डैडी।
सॉरी, लेकिन ये कितना यमी लग रहा है ना।
यमी तो लग रहा है। ओह, हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था।
Chocolate cake.
Hurray!
गर्मी का दिन।
सूरज चमक रहा है, बहुत ज्यादा धूप है।
कितना प्यारा सुहाना दिन है।
<laughs>
पेपा और जॉर्ज ने अपने जूते पहने हुए हैं मिट्टी के गड्ढों में कूदने के लिए।
मुझे मिट्टी के गड्ढे बहुत पसंद हैं। ओह
ओफो, धूप इतनी तेज है कि सारे गड्ढे सूख गए हैं।
मम्मी, डैडी, गड्ढे सारे सूख गए हैं और हम उनमें कूद नहीं सकते।
कोई बात नहीं पेपा, इतनी धूप है तो तुम अपने स्विमिंग पूल में खेल सकती हो।
हाँ, स्विमिंग पूल। <laughs>
लेकिन पहले तुम्हें अपने स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहनने होंगे।
जी मम्मी पिग।
<laughs>
पेपा और जॉर्ज ने अपने स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन लिए हैं। मम्मी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन लिया है और डैडी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन लिया है।
बहुत धूप है, तुम्हें सनक्रीम की जरूरत पड़ेगी।
याक, बहुत चिपचिपा और गंदा है। याक।
हो, इसकी क्या जरूरत है?
है, आज हम सबको जरूरत है।
ओह, चलो जॉर्ज, इस पैडलिंग पूल में हम थोड़ी हवा भर देते हैं।
डैडी पिग पैडलिंग पूल में हवा भर रहे हैं।
ओह, कितना आसान है।
पेपा ने पाइप पकड़ी और मम्मी ने पानी शुरू कर दिया।
पानी कहाँ है?
पेपा और जॉर्ज को अपना पैडलिंग पूल बहुत पसंद है।
Ice cream, ice cream.
Miss Rabbit ice cream लाई है।
Ice cream.
गर्मी के दिनों में मिस रैबिट आइसक्रीम बेचती है।
मम्मी, डैडी, क्या जॉर्ज और मैं आइसक्रीम खा सकते हैं?
अच्छा ठीक है, वैसे भी आज बहुत ज्यादा गर्मी है।
हुर्रे!
क्या मुझे भी आइसक्रीम मिलेगी?
सबको आइसक्रीम पसंद है।
हेलो मम्मी पिग, पेपा और जॉर्ज।
Hello miss rabbit.
आपको कौन सी आइसक्रीम चाहिए?
क्या मुझे कोन मिल सकता है प्लीज?
हाँ जरूर मिल सकता है पेपा।
Thank you.
मेरे लिए और डैडी पिग के लिए भी वही देना प्लीज।
और छोटे मिस्टर जॉर्ज को क्या चाहिए?
डायनासोर।
डायनासोर?
बुद्धू जॉर्ज, वो हर चीज के लिए डायनासोर कहता है।
पर अच्छी बात यह है कि मेरे पास डायनासोर के आकार में एक कैंडी है। ये लो।
<laughs> डायनासोर।
जॉर्ज, पिघलने से पहले अपनी आइस कैंडी खत्म करो।
डायनासोर।
जॉर्ज को डायनासोर की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खत्म नहीं करना चाहता।
Thank you miss Rabbit.
सब मजे करो।
जॉर्ज, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस कैंडी खत्म करनी चाहिए पिघलने और जमीन पर गिरने से पहले।
ओहो, जॉर्ज की डायनासोर आइस कैंडी पिघलकर जमीन पर गिर गई।
कोई बात नहीं जॉर्ज, तुम डैडी के आइसक्रीम में से खा सकते हो, वो बुरा नहीं मानेंगे।
इतनी ज्यादा गर्मी है कि डैडी पिग सो गए।
डैडी पिग को गर्मी लग रही है।
चलो उन्हें ठंडा करने के लिए उन पर पानी डालते हैं।
अच्छा आइडिया है पेपा।
क्या हुआ?
आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे,
इसीलिए हमने आप पर पानी डाला।
ओह अच्छा, thank you Peppa.
<laughs> देखो पानी के गड्ढे। चलो जॉर्ज, जूते पहनो। <laughs>
पेपा और जॉर्ज ने अपने जूते पहने हैं। पेपा और जॉर्ज को ऐसा गर्मी वाला दिन पसंद है, पर सबसे ज्यादा उन्हें गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना पसंद है।
The school fete.
आज स्कूल मेले का दिन है। पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है। ये हैं पेपा के दोस्त Candy Cat, Suzy Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
हेलो दोस्तों। हेलो।
मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है।
मुझे भी। तुम्हें क्या अच्छा लगता है?
फेस पेंटिंग करना।
गुब्बारे पसंद है।
मुझे सबसे ज्यादा उछलने वाला कासल पसंद है।
मुझे सब कुछ अच्छा लगता है।
हो, बहुत अच्छी पसंद है पेपा।
फिर मिलेंगे पेपा।
फिर मिलेंगे।
जॉर्ज, तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है?
डायनासोर।
ओह डियर, मेले में कोई डायनासोर्स नहीं है जॉर्ज।
शायद हम एक डायनासोर गुब्बारा ले सकते हैं।
आपको यकीन है उनके पास डायनासोर गुब्बारे हैं डैडी पिग?
हाँ हाँ, जरूर होंगे मम्मी पिग।
क्या पहले मैं और जॉर्ज अपना मुंह पेंट कर ले?
हाँ हाँ, क्यों नहीं।
मिस रैबिट ने पेपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है।
तो ये लो सूजी, अब तुम एक टाइगर जैसी लगती हो।
Thank you Miss Rabbit.
<laughs> वाह, मुझे तुम्हारा चेहरा अच्छा लगा सूजी। क्या तुम पुसी कैट हो?
नहीं, मैं टाइगर हूँ।
पेपा, तुम अपना चेहरा पेंट कराना चाहती हो?
हाँ बिल्कुल, मुझे बनना है एक एलिफेंट।
ओह डियर, मैं एलिफेंट्स बनाना नहीं जानती। मैं टाइगर बना सकती हूँ।
<laughs> ठीक है, टाइगर बना दीजिए।
लो हो गया पेपा, अब तुम एक टाइगर हो।
<laughs> मैं टाइगर हूँ।
जॉर्ज, तुम क्या बनना चाहते हो?
डायनासोर।
एक डायनासोर? उसके बजाय एक टाइगर कैसा रहेगा? मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ।
<laughs> मैं टाइगर हूँ।
मैं भी।
टाइगर्स वुफ वुफ नहीं बोलते।
तुम्हें कैसे पता?
क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लियाँ होते हैं और मैं एक बिल्ली हूँ। कैंडी, क्या तुम हमें सिखा सकते हो टाइगर कैसे बनते हैं?
ओके।
टाइगर बहुत धीरे धीरे चलते हैं और फिर कूदते हैं।
टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं, पर जब टाइगर खुश होते हैं तब वो पर करते हैं, पर।
हेलो बच्चों। ओ ये क्या है? तुम सब टाइगर्स हो।
और मैं उन्हें सिखा रही हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं।
<laughs> तुम छोटे टाइगर्स और क्या करना चाहते हो?
डायनासोर।
बिल्कुल ठीक, हमें जॉर्ज के लिए एक डायनासोर गुब्बारा ढूंढना है।
तुम सबको गुब्बारे दिलाते हैं। हेलो मैडम गज़ेल, हमें कुछ गुब्बारे चाहिए।
जरूर, मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुब्बारे हैं।
क्या मैं एलिफेंट का गुब्बारा ले सकती हूँ?
ये तुम्हारे लिए पेपा।
मुझे कांगारू चाहिए।
एक लायन वाला।
मुझे मंकी चाहिए।
एक पैरट वाला।
ओह हाँ, मेरे पास ये सब हैं।
और सबसे जरूरी है, हमें एक डायनासोर का गुब्बारा चाहिए जॉर्ज के लिए।
ओह डियर, मेरे पास डायनासोर का कोई गुब्बारा नहीं है।
ओह, फिक्र मत करो जॉर्ज, मेरे पास एक आइडिया है। क्या हम ये दो लंबे गुब्बारे ले सकते हैं? सब लोग उसको देखो।
डैडी पिग गुब्बारे से क्या कर रहे हैं?
बन गया। क्या कोई बता सकता है ये क्या है?
क्या ये कंगारू है?
नहीं, ये है
डायनासोर।
बिल्कुल ठीक, डायनासोर।
डैडी पिग ने एक डायनासोर गुब्बारा बनाया।
डायनासोर।
अब वो उछलने वाला कासल।
पेपा को उछलने वाले कैसल में उछलना पसंद है। सबको उछलने वाले कैसल पर उछलना पसंद है।